तो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Study Team में। तो एशिया कप समाप्त हो चुका है और इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन परीक्षा में आने लायक हैं उनको हम आज की क्लास में कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा लें ताकि जब भी हमारी वीडियो अपलोड हो तो आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन चला जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन है कि क्रिकेट टूर्नामेंट पुरुष एशिया कप 2023 का खिताब किस देश ने जीता है? पुरुष एशिया कप 2023 का खिताब किस देश ने जीता है? तो किस देश ने जीता है? तो यह हमारा प्यारा भारत क्या है कि एशिया कप 2023 का खिताब भारत ने जीत लिया है। चलिए आगे पढ़ते हैं, थोड़ा विस्तार में इसके बारे में जानते हैं। क्या है कि भारत ने श्रीलंका को एशिया कप 2023 के फाइनल मैच में 10 विकेट से हराया है। 10 विकेट से हराकर क्या है कि रिकॉर्ड आठवीं बार एशिया कप का खिताब जीता है। ठीक है, क्वेश्चन पूछे कि भारत ने श्रीलंका को एशिया कप 2023 में कितने विकेट से हराया? तो 10 विकेट से हराया है। अगर क्वेश्चन पूछे कि भारत ने एशिया कप कितनी बार जीत लिया है, तो यह रिकॉर्ड आठवीं बार भारत ने एशिया कप जीता है। ठीक है, और बात करते हैं कि फाइनल मैच कहाँ खेला गया था, तो फाइनल मैच खेला गया था आर प्रेमदास स्टेडियम, कहाँ पे आई है? कोलंबो, श्रीलंका में यह स्थित है। यहाँ पे जो भारत और श्रीलंका का जो फाइनल मैच खेला गया था वह इसी स्टेडियम पे खेला गया था। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है कि पुरुष क्रिकेट एशिया कप 2022 का खिताब किस देश, किस देश की टीम ने जीता था? क्वेश्चन पूछे कि 2022 में किस टीम, किस देश की टीम ने पुरुष क्रिकेट एशिया कप जीता था 2022 वाला, तो किसने जीता था? तो वो जीता था श्रीलंका ने। 2022 में एशिया कप का विजेता श्रीलंका रहा था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे जानेंगे कि उस टाइम, अ, 2022 में जब श्रीलंका, अ, विजेता रहा था एशिया कप 2022 का, तो उसमें उप विजेता कौन रहा था? तो उप विजेता पाकिस्तान रहा था। संस्करण की बात करें तो वो 15वां संस्करण था जो 2022 में हुआ था, वो 15वां संस्करण था। और आयोजन स्थल कहाँ था? तो आयोजन स्थल था संयुक्त अरब अमीरात में इसका आयोजन किया गया था। यानी 2022 में एशिया कप दो हज़ार बाईस, अ, 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो संयुक्त अरब अमीरात में इसका आयोजन किया गया था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है, किस देश ने लगातार 3 बार क्रिकेट एशिया कप का खिताब जीता है? किस देश ने लगातार 3 बार क्रिकेट एशिया कप का खिताब जीता है? तो किस देश ने जीता है? यह जीता है भारत ने। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। चलिए जानते हैं कि भारत, भारत ने 1988 में, 1990 में और 1995 में लगातार 3 बार यह खिताब जीता है। ठीक है, लगातार 3 बार किसने जीता? तो भारत ने जीता। कब? तो 1988 में, फिर 1990 में और 1995 में ये खिताब लगातार 3 बार जीता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है, क्रिकेट एशिया कप 2023 की टाइटल स्पॉन्सर कौन कंपनी थी? ठीक है, एसी-, क्रिकेट एशिया कप 2023 की टाइटल स्पॉन्सर कौन सी कंपनी थी? ठीक है, तो कौन सी कंपनी थी?
तो वो थी सुपर इलेवन। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत ने क्रिकेट एशिया कप 2023 का खिताब किसकी कप्तानी में जीता है? ठीक है, क्रिकेट एशिया कप 2023 का खिताब किसकी कप्तानी में जीता है? किसने? भारत ने। तो भारत भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान कौन थे एशिया asia cup 2023 के लिए? तो वो थे Rohit Sharma. Option number A सही होगा। ठीक है, तो रोहित शर्मा की कप्तानी में भारत ने क्रिकेट एशिया कप 2023 का खिताब जीता है। चलिए आगे जानते हैं कि आगे हम जानेंगे कि जितने भी टीमें थी उनके कप्तान कौन थे। तो बात करते हैं कि टीमें कितनी थी, तो टीमें छह टीमें थी और कौन कौन सी थी और उनके कप्तान कौन थे उनके बारे में जानते हैं। तो भारत भारत के कप्तान कौन थे? तो भारत के कप्तान रोहित शर्मा थे। बांग्लादेश टीम के कप्तान थे साकिब अल हसन, बांग्लादेश टीम के कैप्टन थे। नेपाल टीम के कैप्टन कौन थे? तो रोहित कुमार पौडेला पौडेल, ये क्या थे? नेपाल टीम के कैप्टन थे। श्रीलंका टीम के कैप्टन कौन थे? तो ये थे दासुन सनाका, ये श्रीलंका टीम टीम के कैप्टन थे। पाकिस्तान टीम के कैप्टन बाबर आजम थे और अफगानिस्तान टीम के कैप्टन हसमतुल्ला शाहिदी थे अफगानिस्तान टीम के कैप्टन। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है कि क्रिकेट एशिया कप कितने वर्षों के अंतराल पर खेला जाता है? क्रिकेट एशिया कप कितने वर्षों के अंतराल पर खेला जाता है? तो कितने वर्षों के अंतराल पर खेला जाता है क्रिकेट एशिया कप? तो यह दो वर्षों के अंतराल पर खेला जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है पुरुष क्रिकेट एशिया कप 2023 में किस टीम ने पहली बार भाग लिया था? ठीक है, किस टीम ने क्रिकेट एशिया कप 2023 में पहली बार भाग लिया था? तो कौन सी टीम थी? तो वो थी नेपाल की टीम थी। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ठीक है, नेपाल की टीम ने क्या है कि क्रिकेट एशिया कप 2023 में पहली बार भाग लिया था। और नेपाल टीम के कैप्टन कौन थे? तो कैप्टन थे रोहित कुमार पौडेल, यह नेपाल टीम के कैप्टन थे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है कि क्रिकेट टूर्नामेंट एशिया कप 2023 में सर्वाधिक रन किस बल्लेबाज ने बनाया है, बनाए हैं? ठीक है, क्रिकेट टूर्नामेंट एशिया कप 2023 में सर्वाधिक रन किस बल्लेबाज ने बनाए हैं? तो किस बल्लेबाज ने? तो वो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ये होगा शुभम गिल ने क्या है कि क्रिकेट टूर्नामेंट एशिया कप 2023 में सर्वाधिक रन बनाए। चलिए डिटेल्स जानते हैं। डिटेल में क्या है? तो शुभम गिल ने इस टूर्नामेंट में सर्वाधिक 302 रन बनाए हैं। ठीक है, शुभम गिल ने इस पूरे टूर्नामेंट में सर्वाधिक 302 रन बनाए हैं। बात करते हैं कि सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन है? मथीसा पथिराना, ये क्या है? श्रीलंका के हैं और इन्होंने 11 विकेट लिया है, यानी सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज हैं मथीसा पथिराना। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने सर्वाधिक बार पुरुष क्रिकेट एशिया कप का खिताब जीता है? किस देश ने सर्वाधिक बार पुरुष क्रिकेट एशिया कप का खिताब जीता है? तो किसने, किस देश ने जीता है? तो हमने शुरू में बताया सबसे ज्यादा बार भारत ने जीता है। भारत कितनी बार जीता है? तो यह आठ बार भारत ने क्या है कि पुरुष क्रिकेट एशिया कप जीता है। ठीक है, चलिए विस्तार से जानते हैं। तो भारतीय टीम ने सर्वाधिक आठ बार, यहाँ पे गलत हो गया है, सर्वाधिक आठ बार चैंपियन बन चुकी है भारतीय टीम। कितनी बार? तो आठ बार चैंपियन बन चुकी है। कब कब? तो उन्नीस सौ चौरासी में बनी थी, उन्नीस सौ अट्ठासी में, उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ पंचानवे में और दो हज़ार दस में और दो हज़ार सोलह में, दो हज़ार अठारह में और दो हज़ार तेईस में। ठीक है, दो हज़ार तेईस में क्या है कि भारतीय टीम आठ बार चैंपियन बन चुकी है। ठीक है, इसके बाद दूसरे नंबर पे आता है श्रीलंका टीम। श्रीलंका टीम ने छः बार, श्रीलंका श्रीलंका टीम छः बार चैंपियन रह चुकी है, यानी बन चुकी है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट एशिया कप का आयोजन किस संस्थान द्वारा किया जाता है? क्रिकेट एशिया कप का आयोजन किस संस्थान द्वारा किया जाता है? तो किस संस्थान द्वारा किया जाता है? तो यह किया जाता है एसीसी द्वारा। एसीसी यानी एशियन क्रिकेट काउंसिल के द्वारा क्या है कि एशिया कप का आयोजन किया जाता है। चलिए डिटेल से जानते हैं। तो एसीसी का फुल फॉर्म क्या होगा? एसीसी का फुल फॉर्म होगा एशियन क्रिकेट काउंसिल, इसका फुल फॉर्म होगा। बात करते हैं स्थापना की, तो उन्नीस सितंबर उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय की बात करें तो मुख्यालय कोलंबो श्रीलंका में है। और इस वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में अध्यक्ष जैसा है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है, क्रिकेट एशिया कप पहली बार कब खेला गया था? पहली बार पूछ रहा है कि पहली बार कब खेला गया था। तो कब खेला गया था पहली बार? पहली बार यह खेला गया था उन्नीस सौ चौरासी में। ठीक है, स्थापना कब हुई थी? तो स्थापना उन्नीस सितंबर उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई थी और पहली बार क्रिकेट खेला गया था, यानी क्रिकेट एशिया कप पहली बार उन्नीस सौ चौरासी में खेला गया था। चलिए डिटेल से जानते हैं। पहला क्रिकेट एशिया कप उन्नीस सौ चौरासी में खेला गया था। ठीक है, इस इसकी मेजबानी कहाँ हुई, मतलब किसने की थी? तो इसकी मेजबानी यूएई ने की थी। कब? तो उन्नीस सौ चौरासी में। और विजेता कौन सी टीम विजेता रही थी? तो वो भारत विजेता रहा था उन्नीस सौ चौरासी में। ठीक है, इसको याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है, क्रिकेट एशिया कप की स्थापना कब की गई? क्रिकेट एशिया कप की स्थापना कब की गई? तो कब की गई? तो अभी हमने बताया कि उन्नीस सितंबर उन्नीस सौ तिरासी को इसकी स्थापना की गई। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है कि पुरुष क्रिकेट एशिया कप 2023 किस फॉर्मेट में खेला गया है? ठीक है, पुरुष क्रिकेट एशिया कप 2023 किस फॉर्मेट में खेला गया? तो किस फॉर्मेट में खेला गया है? तो यह खेला गया है ओडीआई यानी वनडे पचास पचास ओवरों का खेला गया। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है, एशिया कप 2023 के फाइनल में किस खिलाड़ी को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया? ठीक है, एशिया कप 2023 के फाइनल में किस खिलाड़ी को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया? तो किस खिलाड़ी को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया? तो वो थे Mohammed Siraj. Option number A सही होगा। मोहम्मद सिराज को क्या है कि प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगले क्वेश्चन है, पुरुष क्रिकेट एशिया कप 2023 में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब किसने जीता? ठीक है, प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब किसने जीता? तो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब किसने जीता? तो यह जीते हैं Kuldeep Yadav. Option number B सही होगा। ठीक है, कुलदीप, कुलदीप यादव को प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला है, क्रिकेट टूर्नामेंट पुरुष एशिया कप की मेजबानी किस देश ने की है? ठीक है, क्रिकेट टूर्नामेंट पुरुष एशिया कप 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? तो किस देश ने की है? तो यह हाइब्रिड मॉडल पर खेला गया है। यह पाकिस्तान और श्रीलंका दोनों के द्वारा इसकी मेजबानी की गई है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। चलिए डिटेल में जानते हैं। डिटेल में कि इस टूर्नामेंट को हाइब्रिड मॉडल में होस्ट किया गया है, जिसमें 4 मैच पाकिस्तान में और 9 मैच श्रीलंका में खेले गए हैं। ठीक है, हाइब्रिड मॉडल पे इसको होस्ट किया गया, जिसमें से 4 मैच कहाँ खेले गए? तो पाकिस्तान में खेले गए और 9 मैच श्रीलंका में खेले गए। बात करते हैं संस्करण की, तो यह 16वां संस्करण था और इसमें कितनी टीमों ने भाग लिया था? तो 6 टीमों ने भाग लिया था। भारत, श्रीलंका, नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, ये 6 टीमें थीं जिन्होंने क्या है कि एशिया कप 2023 में भाग लिया था। बात करते हैं कि नेपाल, नेपाल क्या है कि 2023 में पहली बार एशिया कप में पार्टिसिपेट किया था। तो इसी के साथ ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक अगले टॉपिक को लेके। तब तक के लिए धन्यवाद।